नमस्कार दोस्तों, POLITICAL NETAJI में आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सब ठीक होंगे। दोस्तों, ये वीडियो मैं रेलवे में डिसिप्लिनरी प्रोसीडिंग्स जो होती है, यानी अगर आप कोई गलती करते हैं तो उसके लिए अगर आपको चार्जशीट दिया जाता है या punishment दिया जाता है, उसके रिगार्डिंग है। यह लगभग तीन पार्ट में रहेगा। पहले पार्ट में सिर्फ फॉर्म का डिस्कशन करूंगा कि किस तरह के फॉर्म यूज़ किए जाते हैं, वह यह पार्ट है। दूसरा पार्ट माइनर पेनल्टीज़ के बारे में रहेगी और तीसरा पार्ट मेजर पेनल्टीज़ के बारे में। तो चलिए ज़्यादा समय ना लेते हुए मैं इसमें डिस्कशन करना चाहूँगा कि फॉर्म्स कौन-कौन से रहते हैं। देखिए, एसएफ करके इस फॉर्म का शॉर्ट फॉर्म कहा जाता है एसएफ, जो मैं बार-बार इसमें कहूँगा। इसे कहा जाता है standard forms for use in disciplinary proceedings. SF यानी स्टैंडर्ड फॉर्म्स। अब बात करते हैं पहला एस एफ वन या स्टैंडर्ड फॉर्म वन। यह है ऑर्डर ऑफ सस्पेंशन, यानी ये किसी भी कर्मचारी के सस्पेंशन के लिए जो ऑर्डर निकाला जाता है उसके लिए है। उसके बाद S F two order of deemed suspension, यानी माना गया निलंबन। S F three certificate to be furnished by suspended railway employee. S F four revoke, revocation of suspension, यानी निलंबन जो हुआ है, सस्पेंड आप हुए हैं तो उसे रिवोक करना। S F five chargesheet of for major penalty, यानी किसी बड़ी समस्या के लिए चार्जशीट दिया जाना। उसके बाद S F six refusing of permission to inspect the documents. S F seven appointment I O board to inquiry, inquiry के लिए किसी ऑफिसर का इंक्वायरी ऑफिसर की नियुक्ति किया जाना। S F eight appointment of presenting officer. S F nine अब इशू नहीं किया जाता, उसे अब हटा दिया गया है। यह फॉर्म पहले कारण बताओ नोटिस के रूप में लिया जाता था। इसमें nine A, nine B, nine C, nine D अन्य खंड थे, लेकिन अब यह इशू नहीं किया जाता है। एस एफ टेन जॉइंट यानी संयुक्त कार्रवाई का आदेश दिया जाता है, यानी disciplinary action in common proceedings. S F ten A है इसके बाद appointment of inquiry officer in common proceedings, यानी जो कॉम्बाइंड कार्रवाई की जाएगी उसमें जांच अधिकारी की नियुक्ति। S F ten B appointment of presenting officer in common proceeding chargesheet for minor penalty, यानी संयुक्त कार्यवाही में प्रस्तुति अधिकारी की नियुक्ति माइनर पेनल्टी के लिए किया जाना। उसके बाद एस एफ इलेवन यानी standard form eleven chargesheet for minor penalty. फिर eleven B chargesheet for initiation of minor penalty in case where inquiry is essential, यानी जहां कार्यवाही की ज़रूरत है वहां के केस में। फिर इलेवन बी के बाद eleven C for making disciplinary action for minor penalty where the chargesheet for major penalty was initially issued.
और उसके बाद 11 सी है, एस एफ ट्वेल्व है, memorandum where action is proposed under rule 14, S F thirteen भी है, एस एफ फोर्टीन भी है। अब देखने की बात यह है कि S F thirteen permission from president for action taking against the retired railway employee, S F fourteen chargesheet for retired railway employee, यानी रिटायर्ड रेलवे कर्मचारी के लिए भी इसमें है प्रावधान। खैर, इसके अच्छे या बुरे की हम यहाँ पे चर्चा नहीं करेंगे। ये सभी स्टैंडर्ड फॉर्म्स है जिसके तहत किसी भी रेलवे कर्मचारी को उसके डिसिप्लिनरी एक्शन के लिए उसे punishment दी जाती है, चार्जशीट दी जाती है। हालांकि इतने सारे फॉर्म्स के ना जानकारी सबको रहती है और ना इसका यूज़ होता है। मुख्यतः इसमें दो फॉर्म का सबसे ज़्यादा यूज़ होता है किसी भी कर्मचारी को punishment देने के लिए, एस एफ इलेवन और S F five. S F eleven जो है स्टैंडर्ड फॉर्म इलेवन, वो चार्जशीट फॉर माइनर पेनल्टी है। और अगर हम बात करें एस एफ फाइव की, चार्जशीट फॉर मेजर पेनल्टी, यानी अगर आपसे कोई बड़ी गलती होती है तो आपको स्टैंडर्ड फॉर्म फाइव के तहत punishment दी जाएगी, और अगर आपसे छोटी गलती होती है तो स्टैंडर्ड फॉर्म इलेवन के तहत चार्जशीट दिया जाता है और उसमें माइनर पेनल्टी दी जाती है। ये दो फॉर्म बहुत महत्वपूर्ण है। इसके अलावा जो फॉर्म्स है वो अलग-अलग कार्यवाही में यूज़ किए जाते हैं। जानकारी के लिए अच्छी बात है, अगर कोई डिपार्टमेंटल एग्जामिनेशन दे रहे हैं उसमें हो सकता है आपको पूछा जाएगा, मगर मुख्यतः बाकी फॉर्म्स के बारे में किसी तरह के कार्यवाही में इस्तेमाल नहीं किया जाता है। हालांकि नॉलेज के लिए सभी फॉर्म इंपॉर्टेंट है, लेकिन इतने ध्यान में रखने की कोई आवश्यकता नहीं है स्टैंडर्ड फॉर्म फाइव और स्टैंडर्ड फॉर्म इलेवन के अलावा इलेवन ए बी सी की भी आवश्यकता नहीं है। अब अगले वीडियो में हम चर्चा करेंगे इसके माइनर पेनल्टी और मेजर पेनल्टी के बारे में, क्योंकि अगर एस एफ इलेवन दिया जाता है तो उसमें माइनर पेनल्टी आती है, तो माइनर पेनल्टी जो होगी वो क्या होगी, कौन-कौन से माइनर पेनल्टीज हो सकते हैं। और अगर एस एफ फाइव दिया गया है आपको, स्टैंडर्ड फॉर्म फाइव के तहत punishment दी गई है आपको, तो मेजर पेनल्टी लगेगी, और वो मेजर पेनल्टी क्या-क्या हो सकती है इसकी भी हम चर्चा करेंगे अगले दो वीडियो में। रही बात, किसी सब्सक्राइबर ने कहा था कि उम्मीद कार्ड पे वीडियो बनाने के लिए, तो निश्चित रूप से आने वाले अगले वीडियो में मैं उम्मीद कार्ड पे भी वीडियो बना के लाने का प्रयास करूंगा। समय की कमी के चलते मैं नहीं बना पा रहा हूं, लेकिन लाने का प्रयास करूंगा। फिलहाल आने वाले ये दो वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है, चाहे आप रेलवे एम्प्लॉयज़ के रूप में जॉब कर रहे हैं या करना चाहते हैं, क्योंकि चार्जशीट और punishment जो रेलवे में होते हैं कहीं ना कहीं डिफेंस के लेवल से मैच करते हैं। बहुत स्ट्रिक्ट अपनाया जाता है, डिसिप्लिन को मेंटेन किया जाता है। तो अगले वीडियो में हम माइनर पेनल्टी और मेजर पेनल्टी में से किसी एक पर चर्चा करेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।